बताया कि अगर आपको सनराइज़ देखना है तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आप आ सकते हैं। गुड मॉर्निंग गाइस, तो हम netarhat के सनराइज़ के लिए जा रहे हैं सुबह सुबह। अभी सुबह के बजे हैं 5:30 और हम उठे थे 4:30 बजे। तो तैयार होते हुए, फ्रेश होते हुए हमें आधा घंटा लग चुका है, लेकिन अब हम जा रहे हैं सनराइज़ के लिए। और हम अब 2-3 मिनट में सनराइज़ पॉइंट पे पहुंचने वाले हैं। और रोशनी भी, अंधेरा जा रहा है और रोशनी धीरे धीरे आ रही है। बहुत मज़ा आने वाला है आज। और सनराइज़ देखने के बाद थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे हम लोग उत्तराखंड बोल रहा हूँ सॉरी, netarhat थोड़ा और एक्सप्लोर करेंगे, कोशिश करेंगे। उसके बाद हम लोग लोध फॉल के लिए निकल जाएंगे यहाँ से, जो 50 किलोमीटर की दूरी पे है। और उसके बाद हम लोग घर चलेंगे। और हम लोग कोयल व्यू पॉइंट पहुँच चुके हैं। तो netarhat आना तो एक बार बनता है, क्योंकि जो यहाँ की खूबसूरती है ना और जो लोकेशन है घूमने के लिए, तो ये लफ्ज़ों से बयान नहीं की जा सकती है। आप यहाँ पे एक बार ज़रूर आना, रांची से बहुत नज़दीक है, अप्रॉक्स 150 किलोमीटर के आसपास आपको पड़ेगा। तो आप जब यहाँ पे आओगे ना, यहाँ पे आराम से आप 2 दिन एक्सप्लोर कर सकते हो, 2 दिन घूम सकते हो। तो 2 दिन काफ़ी है यहाँ के लिए। तो आप यहाँ पे आओगे तभी आपको पता चलेगा। और हम लोग पहुँच चुके हैं अपने सनराइज़ पॉइंट पे। गाड़ी हम यहाँ लगाते हैं और बाइक हम यहाँ लगा दे रहे हैं। जैसा कि अभी देख रहे हैं कुछ लोग पहुँचे हुए हैं, ज़्यादा लोग तो आए हुए नहीं हैं। अभी चंद गाड़ियाँ आई हुई हैं, तो अभी काफ़ी भीड़ होने वाला है यहाँ पे। तब तक हम लोग थोड़ा व्यू देख लेते हैं। और यहाँ से हम लोगों को व्यू दिखने वाला है, जैसा कि अभी सुबह सुबह धुंध आपको दिख रहा है। तो यहाँ से थोड़ी देर के बाद गजब का नज़ारा देखने को मिलेगा।
जैसा कि आप देख रहे हैं गाड़ियाँ लगनी शुरू हो गई हैं सनराइज़ के लिए, और काफ़ी दूर दूर से लोग आते हैं। ज़्यादातर मैंने यहाँ पे देखा है कि बंगाल के लोग ज़्यादा हैं और काफ़ी भीड़ होने वाली है। कल शाम को सनसेट के टाइम में तो मुझे लगता है हज़ारों की भीड़ थी सनसेट देखने के लिए, तो सनराइज़ के लिए भी उतनी भीड़ लगने वाली है। और अभी सूरज तो निकला नहीं है, बस थोड़ी देर में निकलने ही वाला है। सुबह सुबह का नज़ारा ही भी कमाल का है। वो सामने जहाँ पे सनराइज़ पॉइंट है, नीचे पूरा बादल, फिर पहाड़ दिख रहा है। बस भगवान सूरज की थोड़ी सी कमी खल रही है, तो जैसे वो निकलेंगे मज़ा आ जाएगा। तो आप यहाँ पे ज़रूर आना, मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको netarhat ज़रूर आना चाहिए। तो अभी तक तो सनराइज़ दिखा नहीं है, तो हम लोग आ चुके हैं पाइन फॉरेस्ट में। और ऐसे मौसम साफ़ है बट थोड़ा बादल है, इसलिए सूरज अभी तक रोशनी वहाँ पे दिख रही है, बादलों की वजह से सूरज नहीं दिख रहा है। नीचे जंगल, उसके बाद फिर बादल है। जहाँ पे कल हमें नदी दिख रही थी वहाँ पे आज बादल, पूरा बादल है। उसके बाद पहाड़, मतलब काफ़ी बादल है, इसकी वजह से सूरज नहीं दिख रहा है। तो हम लोग, लेकिन व्यू कमाल का है, तो व्यू आप एंजॉय कर सकते हो। और पाइन फॉरेस्ट में तो व्यू कमाल का आता ही है, तो आप यहाँ पे आके घंटों बिता सकते हो। यहाँ कैंपेनिंग भी आप कर सकते हो। सनराइज़ के लिए काफ़ी लोग आए हुए थे, काफ़ी लोग चल गए वापस क्योंकि सनराइज़ दिखा नहीं। कोई बात नहीं, हम लोग फिर से आ जाते हैं सनराइज़ पॉइंट पे। तो सनराइज़ तो आज दिखा नहीं बादलों की वजह से, तो हम लोग netarhat के फॉरेस्ट ऑफिस चले आए हैं, जो ये भी काफ़ी फेमस है। और ये जितने भी बंगले आपको दिख रहे हैं ना, कुछ बंगले, वो सामने बंगला लकड़ी का है। ये फॉरेस्ट ऑफिस है। तो हम लोग फॉरेस्ट ऑफिस में विज़िट कर रहे हैं। उसके बाद कुछ देर के बाद यहाँ से हम लोग निकलेंगे लोध फॉल के लिए।
तो यहाँ से भी व्यू कमाल का दिख रहा है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। और वो जो बंगला देख रहे हैं लकड़ी का है, बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो अगर आप netarhat आते हैं तो फॉरेस्ट ऑफिस भी ज़रूर विज़िट कीजिएगा। मुझे भी किसी ने सजेस्ट किया था कि आप वहाँ पे ज़रूर जाना। तो अगर आप यहाँ रुकना चाहते हो तो रुक सकते हो, बट कुछ एंड टर्म एंड कंडीशन है, तो आप सर्च कर लेना। और काफ़ी खूबसूरत जगह है और बहुत ही मज़ा आएगा आपको यहाँ पे। आप यहाँ पर रुकोगे तो नेचर का मज़ा ले सकते हो। तो netarhat का फॉरेस्ट ऑफिस भी बहुत ही खूबसूरत है। इसकी खूबसूरती मतलब आदमी कहता है ना कि लफ्ज़ों से बयान नहीं कर सकता है, आपको खुद आना पड़ेगा यहाँ पे। और ये कुछ रॉक का काट के बनाया हुआ है गार्डन में, तो काफ़ी खूबसूरत जगह है। तो अगर आप netarhat विज़िट करना तो फॉरेस्ट ऑफिस ज़रूर आइएगा, मिस मत कीजिएगा। हम लोगों ने सोचा था कि शायद फॉरेस्ट ऑफिस हम जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे, तो हम लोग जब सनराइज़ के लिए आए तो सुबह प्लान किया कि हम लोगों ने कि फॉरेस्ट ऑफिस हमें जाना है, तो हम लोग यहाँ चले आए। और वाकई में बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो पत्थर का ये कमाल का एक स्टैचू बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत है। तो ऐसे ऐसे स्टैचू काफ़ी हैं यहाँ पे गार्डन में लगे हुए। तो बहुत ही अल्टीमेट जगह है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही यूनिक जगह है। और काफ़ी बंदर भी है यहाँ पे, तो आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है क्योंकि बंदरों से मुझे बहुत डर लगता है।
और ये रास्ता उधर भी जाता है, तो आप उधर भी जा सकते हो विजिट के लिए। और अभी हम लोग हैं होटल प्रभात विहार में, जो netarhat का सबसे फेमस होटल है। और ये है होटल प्रभात, जो काफ़ी खूबसूरत है। तो netarhat में रुकने के लिए आपको बहुत अच्छे अच्छे होटल मिल जाएंगी, जिनमें से एक प्रभात विहार है। यहाँ से लोग सनराइज़ भी देखते हैं। ये सनराइज़ सनसेट पॉइंट नहीं, सनराइज़ पॉइंट है ये। और यहाँ पे टेंट की भी व्यवस्था है, जैसा कि आप देख रहे हैं टेंट लाइन से लगे, ये सारे टेंट हैं, तो आप यहाँ भी रुक सकते हो। सामने रेस्टोरेंट है, तो यहाँ रुकने की काफ़ी अच्छी व्यवस्था है, तो आप प्रभात विहार में रुक सकते हो। और भी बहुत सारी प्रभात विहार के पास जब आप आओगे तो यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी होटल्स हैं। इसके जब यहाँ से निकलोगे तो बाहर में भी है, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं आपको यहाँ रुकने के लिए, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सनराइज़ अगर आपको देखना है तो आप नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आए, बारिश के टाइम में ना आए तो हो सकता है हमें बादल मिला है तो आपको भी बारिश के टाइम में सनराइज़ देखने को ना मिले, क्योंकि बादल मिलेगा। तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आप आएँ सनराइज़ देखने के लिए। जैसा कि यहाँ के लोकल लोगों ने हमें बताया कि अगर आपको सनराइज़ देखना है तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आप आ सकते हैं। सनराइज़ और सनसेट यहाँ का यूएसपी है, तो काफ़ी कमाल का व्यू यहाँ से भी आ रहा है। तो यहाँ से कमाल का व्यू आता होगा सनराइज़ के टाइम में, क्योंकि मैं मतलब महसूस कर सकता हूँ कि उन पहाड़ों के बीच में जो बादल दिख रहा है ना, इतना खूबसूरत दिख रहा है। और जब सूरज निकलता होगा तो क्या नज़ारा हुआ करता होगा। लेकिन बादलों की वजह से आज हम सनराइज़ नहीं देख पाए। तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम जब हम आएंगे तो ज़रूर देखेंगे। और हम नेक्स्ट टाइम नवंबर दिसंबर में ही आएंगे या जनवरी फरवरी में आएंगे, जब सनराइज़ हमें देखने को मिले। तो अब हम यहाँ से निकलते हैं और ले चलते हैं आपको दूसरे पॉइंट पे। तो अभी हम हैं netarhat के डाक बंगला में। तो यहाँ से भी आपको बहुत ही खूबसूरत व्यू देखने को मिलेगा। जैसा कि ये देख रहे हैं जंगल का व्यू, कमाल का दिख रहा है। मतलब हर पॉइंट, मतलब डाक बंगला हो गया, सनराइज पॉइंट हो गया, जैसे प्रभात विहार हो गया, मतलब हर जगह से अलग अलग व्यू आपको देखने को मिलेगा जो काफ़ी खूबसूरत है।
और ये netarhat का डाक बंगला हो गया। तो आप इन सब जगहों पे अब मैं तो सजेस्ट करूँगा आप ज़रूर आएँ। netarhat में जब आएँ तो आप सनराइज़ पॉइंट पे, प्रभात विहार में, फिर से netarhat डाक बंगला में ज़रूर विज़िट करें। बहुत ही खूबसूरत व्यू देखने को आपको मिलेगा। और अब जाके सूरज निकल चुका है और बजे हैं अभी 8:30। तो यहाँ भी आप रुक सकते हैं डाक बंगला में भी, तो पता कर लीजिएगा आपको टर्म एंड कंडीशन क्या है यहाँ रुकने की। यहाँ रुक सकते हैं। प्रभात विहार आपका झारखंड टूरिज्म का होटल वो है, बहुत ही खूबसूरत है। फिर आप फॉरेस्ट ऑफिस के बंगलों में आप रुक सकते हैं। तो बहुत सारे जगह है और बहुत ही अच्छी अच्छी होटल्स हैं और सरकारी विभाग के बहुत सारे बंगले हैं जहां आप रुक सकते हो और टाइम बिता सकते हो netarhat में, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत जगह है। 2-3 दिन तो आराम से आप यहाँ पे विज़िट कर सकते हो और घूम सकते हो, बहुत मज़ा आएगा आपको। तो हम अब यहाँ से निकलेंगे और हम आपको अब मिलते हैं सीधा लोध फॉल में। बस यहाँ से निकलने के बाद हम निकल जाएंगे, अपनी सारी होटल में जाएंगे, अपनी पैकिंग सारी करेंगे और उसके बाद हम लोध फॉल के लिए निकल जाएंगे, जो यहाँ से 51 किलोमीटर है। तो हम मिलते हैं आपसे सीधा लोध फॉल में।